Hello friends, welcome to our channel to box office. आप लोग जानते हैं सुपरस्टार sharukhkhan सर के dunki ऑलरेडी थिएटर में स्क्रीन में हिट कर चुका है। आप लोग जानते हैं सारे थिएटर हो या स्क्रीन हो, लोकेशन हो, सभी जगह में सेलिब्रेशन चल रहा है sharukhkhan सर के। इससे पहले आप लोग जानते हैं जवान और पठान जैसे फर्स्ट डे में एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग ओपनिंग लिया, 100 करोड़ प्लस बिजनेस कर पाया। dunki ऐसा कलेक्शन नहीं करेगा, ये बहुत लोग जानते थे, क्योंकि आप लोग जानते हैं सलार रिलीज हो रहा है, जिसके वजह से दोनों फिल्म ही कम कलेक्शन फर्स्ट डे में करेगा, लेकिन डे बाई डे दोनों फिल्म का कलेक्शन बढ़ेगा। आप लोग बता दो dunki रिलीज हो चुका है, मूवी का पॉजिटिव रिव्यू बता रहा है कि मूवी लॉन्ग टाइम में 1000 करोड़ प्लस बिजनेस करेगा। पठान जवान का कलेक्शन को भी बीट कर सकता है। आप लोग जानते हैं इस मूवी का जो डायरेक्टर है वो इंडिया के one of the best and सबसे अच्छे डायरेक्टर है। बात करेंगे dunki का First Day Collection लेकर। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और अगर चैनल अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब करना टू Box Office channel को। पर बात करें बजट को लेकर, dunki जो sharukhkhan सर के फिल्म है, इस मूवी का बजट है 120 करोड़ रुपए। आप बता दो मूवी ने सारे राइट को बेचकर ऑलरेडी Box Office में रिकॉर्ड ब्रेकिंग कलेक्शन कर चुका है और मूवी बजट से डबल कलेक्शन कर चुका है। dunki का जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो है 85 करोड़ रुपीस और मूवी का बाकी जो कॉस्ट है 35 करोड़ वो प्रमोशन, प्रिंटिंग एंड पब्लिसिटी है। आप लोग बता दो sharukhkhan सर इस मूवी से परसेंटेज लेंगे और डायरेक्टर साहब भी इस मूवी से परसेंटेज लेंगे, जिसके वजह से इस मूवी का कॉस्ट थोड़ा सा कम है। नहीं तो मूवी का जो प्रोडक्शन कॉस्ट है और मूवी का जो बजट था वो 200 से ज़्यादा होता, 250 भी हो सकता था। जो भी आप लोग जानते हैं sharukhkhan सर जो इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार है, जिनके फिल्म रिकॉर्ड ब्रेकिंग कलेक्शन करता है, जिनका मूवी सबसे अच्छी चलता है। dunki ने अपने फर्स्ट डे में ऑल इंडिया ग्रोस कलेक्शन किया है 51 करोड़ रुपीस और मार्केट कलेक्शन किया है 45 करोड़ रुपीस। वर्ल्ड मार्केट में कलेक्शन किया है 96 करोड़ रुपीस। आप बता दो dunki जब रिलीज हुआ सारे लोग इस मूवी को पॉजिटिव रिव्यू दिया। क्रिटिक्स ने सभी जगह ने बताया है ये डायरेक्टर साहब के करियर के सबसे अच्छी काम है। आप बता दो इस प्रोजेक्ट को लेकर सभी लोग बहुत उत्सुक है। dunki फर्स्ट डे में 96 करोड़ प्लस कमाया है। लाइफ टाइम में मूवी 1000 से 1500 करोड़ प्लस बिजनेस करेगा। sharukhkhan सर के ओवरसीज मार्केट का जैसा फैन फॉलोइंग है, मूवी ओवरसीज मार्केट में 500 से 600 करोड़ प्लस बिजनेस कर पाएगा। धन्यवाद।